तो यार थिएटर्स में बॉलीवुड के अंदर सूखा पड़ा हुआ है, बेचारी स्त्री टू कब से इंतजार कर रही है कोई तो मर्द आए जो चैलेंज करने की हिम्मत दिखाए। बट ओटीटी की बात अलग है, यहाँ छोटा पैकेट बड़ा धमाका स्टाइल बहुत काम करता है, वरना बिना टॉप सरनेम वाले एक्टर्स की भी ग्यारह ग्यारह अगर थिएटर्स में रिलीज होती तो कौन देखने जाता, बट ओटीटी पे सबने देखा और उसका फैन हो गया। तो कुछ वैसा ही काम रिपीट करने इस बार जियो सिनेमा एक सीरीज नहीं सिर्फ दो घंटे की छोटी सी फिल्म लेकर आया है जिसने अच्छे अच्छों के दिमाग को हिलाया है। नाम में ही visfot है तो सोचो फिल्म के अंदर कितना बड़ा धमाका होने वाला है। एकदम अनप्रिडिक्टेबल कंटेंट जिसकी उम्मीद आप एक big budget big star film से करते हो। दो एक्टर्स का कमबैक एक साथ, Fardeen Khan विद Riteish Deshmukh, ये वो लोग हैं जिनका इस्तेमाल करने में बॉलीवुड हमेशा फेल रहा है। बट ओटीटी ही सही, फाइनली फरदीन और रितेश दोनों की असली शक्तियां बाहर निकल के आई हैं एक ऐसी फिल्म में जो खुद किसी बॉम्ब ब्लास्ट से कम नहीं है। वैसे काफी लोग ये गलती कर देते हैं कि पिक्चर अगर ओटीटी पे आती है तो बोलते हैं कि ये थिएटर रिलीज के लायक नहीं थी, इसीलिए चुपचाप नेटफ्लिक्स प्राइम जियो पे रिलीज कर दिया। ओटीटी पे फिल्म के आने का सबसे बड़ा फायदा ये कि वो ऐसी ऑडियंस तक जा सकती है जो कभी थिएटर फिल्म देखने जाती ही नहीं। इतनी ज्यादा ऑडियंस और बिना स्क्रीन के झंझट के सीधा पूरे इंडिया में टीवी मोबाइल स्क्रीन पे डायरेक्ट रिलीज। सोच अब हंस। हाँ तो visfot इन शॉर्ट बोलूं तो फिल्म बटरफ्लाई इफेक्ट पे बेस्ड है, माने दूर कहीं एक छोटी सी तितली के पंख फड़फड़ाने के साथ पूरी दुनिया जुड़ी होती है। इस फिल्म में भी दो लोग आपस में बंधे हैं इस तरीके से कि वो शायद एक दूसरे को लाइफ में कभी नहीं जानते होंगे, बट तितली के पंख खुले और सब कुछ बदल गया। मुंबई के डोंगरी के एक छोटे से घर में अचानक धमाके से आग लग जाती है, जिसमें शायद एक ऐसी चीज जल गई जिसका कनेक्शन शहर की सबसे खतरनाक औरत के साथ है। प्यार से सब इनको ताई बोलते हैं, लेकिन असली पहचान है एसिड ताई, क्योंकि इनको जब किसी से नफरत होती है ये ऊपर से नीचे तक उसको पूरा एसिड से नहला देती हैं। और शायद आज रात ये प्रोग्राम इस टैक्सी ड्राइवर के साथ रिपीट होने वाला है जिसके घर में हुए visfot में ताई का कुछ ऐसा जल गया जिससे बहुत नुकसान होने वाला है। लेकिन इससे भी बड़ा नुकसान किसी और का हुआ है जिसने खुली आंखों के सामने दिन के उजाले में अपने बेटे को खो दिया है, शायद हमेशा हमेशा के लिए। किडनैपिंग वो भी पूरे दो करोड़ की, शाम तक पैसा नहीं आया तो बच्चा ग्रेट नहीं, सीधा लेट हो जाएगा पास्ट टेंस में। लेकिन फोन के इस तरफ जो है और उस तरफ जो बैठा है, इन दोनों को आपस में जोड़ देती है एक सुंदर सी तितली। नाम लकी है लेकिन काम बहुत अनलकी हो गया है। बस यहाँ से फिल्म के अंदर वो होना शुरू होता है जो visfot को मामूली से स्पेशल बना देता है। एक फिल्म के अंदर कम से कम एक सौ दस ट्विस्ट आते हैं, बार बार हर बार। कैसे तो एकदम अलग लोगों को आपस में जोड़ा जाता है, आप सोच नहीं सकते। उनके पीछे पीछे पुलिस और एसिड ताई कैसे इसमें मकड़ी के जाल से उलझ जाते हैं, वो बोनस है। बेस्ट पार्ट, फिल्म सिर्फ दो घंटे में खत्म हो जाएगी, लेकिन इतना फास्ट स्पीड से चलती है ना कि एक सौ बीस मिनट भी बीस मिनट जैसे फील होते हैं और आप क्लाइमेक्स पे खड़े होते हैं। फरदीन और रितेश इन दोनों को सिर्फ कॉमेडी रोल्स में देखने की आदत डाल दी थी बॉलीवुड ने, लेकिन जब एक सस्पेंस थ्रिलर में ये आमने सामने आते हैं, आपको लिटरली आइडिया नहीं है ये लोग क्या करेंगे कैसे करेंगे। अंडररेटेड एक्टर्स का सिलेक्शन फिल्म को सबसे बड़ा फायदा पहुंचा गया। कौन जिएगा कौन मरेगा कौन जीतेगा कौन हारेगा क्या पता। अब यहाँ कोई शाहरुख खान थोड़ी है जिनको हार के जिताना फिल्म मेकर्स की मजबूरी होती है। अच्छा वैसे visfot कोई बहुत बड़ी मास्टरपीस फिल्म भी नहीं है, इसकी अपनी कमजोरियां हैं, लेकिन बड़े स्केल पे बनने वाली मूवीज में इसकी कहानी का दस परसेंट भी नहीं मिलता।
एक पायलट को कैसे डोंगरी में टैक्सी चलाने वाले ड्राइवर के साथ जोड़ा जाता है, वो भी सिर्फ एक जैकेट की वजह से। दिमाग लगा के कहानी लिखी है जिसमें आप भी दिमाग लगाओगे। कैसे कहानी के अंदर तीन चार नई कहानी बनाते हैं और उनको आपस में जोड़कर फिल्म की एंडिंग से छेड़छाड़ करते हैं, आपको सच में सांस लेने का मौका नहीं मिलेगा। प्लस पिक्चर ऑलमोस्ट फ्री मिल रही है जियो सिनेमा पे। एक महीने में बस उतने पैसे मांगता है जितने में चिप्स का पैकेट खरीद लेते हो आप। इतने में ऐसा कंटेंट बुरी डील नहीं है। visfot को पांच में से तीन स्टार्स मिलने वाले हैं। पहला, सीधी कहानी को टेढ़े मेढ़े ट्विस्ट में उलझा के मजेदार बनाना। दूसरा, बटरफ्लाई इफेक्ट से प्यार परिवार को चोर पुलिस के गेम में बदल देना। तीसरा, एकदम फास्ट स्क्रीन प्ले, गाड़ी बिना ब्रेक एकदम क्लाइमेक्स पे जाके रुकेगी, नो इंटरवल। नेगेटिव्स में पहला तो फालतू के रोमांटिक सीन्स जिनकी जरूरत एक्चुअली में नहीं थी। दूसरा, एसिड टाई का बहुत कम इस्तेमाल, visfot टू बनाने के लिए बचा लिया शायद। रेटिंग्स पे मत जाओ, मस्त टाइम वसूल फिल्म है, शायद उतनी रियल नेचुरल इमोशनल ना सही, लेकिन थ्रिल सस्पेंस और ट्विस्ट भर भर के मिलेंगे। एंजॉय। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.